हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब आप सोच रहे होंगे कि यह आंटी हमें क्या दिखा रही है तो जो मेरे प्यारे से दोस्त इंडिया से हैं वो तो यह पढ़ लेंगे उनको तो पता चल जाएगा कि यह क्या चीज है यह बाकी जो हमारे इंडिया से नहीं है और जिनको हिंदी पढ़ना नहीं आता उनको मैं यह बताओं कि एक बड़ी मज़ेदार गाजल है आजकल कुछ लोगों ने न एक बिजनस सा बना लिया है कि जब तक उनकी खिदमत करते रहो जब तक उनकी वावाही करते रहो तब तक वो आपके दोस्त हैं और जरा सा आपने उनको तवज्जो नहीं दी तो वो बस अपना असली रंग आपको दिखाना शुरू कर देते हैं जब से वाईटी पे आई हूँ बहुत ड्रामे देखने को मिले आपको भी मिलते होंगे ऐसे वसे ड्रामे बहुत सारे तो छी लोगों ने बहुत कोशिश की मेरा कल का बठ्रे खराब हो जाए और काफी हद तक वो काम्याब भी रहे आज भी यही हुआ और उन्होंने अपने messages में बहुत सीना ठोक कर ये जवाब दिया कि उनकी बद्धु आएं बहुत लगती हैं तो चलो आज माशों से हम भी नहीं डरते लगती हैं बद्धु आएं तो कितनी देर लगेंगी जहां हमारे रब ने कैंसर ठीक कर दिये लूपस ठीक कर दिया एपिलेपसी ठीक कर दी ज़रा ज़रा सी बद्धु आएं किसी का कुछ नहीं बेगाड सकती और उल्टा पलट के उन्हीं लोगों पे जाती हैं तो ये जो लोग इतने घमंडी इतने अकडू से अपनी आपको खुद को रब समझने लगते हैं कि हमारे से बढ़के कोई है ही नहीं हमी को तबज्जो दो हमी को प्यार दो और किसी से बात मत करो और इतनी जैलसी इतनी जैलसी कि तुमने किसी और से बात कैसे की तो भेई मैं किसी की खरीदी हुई तो हूँ नहीं किसी की मैं कोई बांदी तो हूँ नहीं कि मैं उन्हीं के इशारों पे चलूँगी तो मेरे को आज पढ़ते पढ़ते घर आई हूँ जब सारा दिन हॉस्पिटल में आज भी बीता सुबह नो बज़े से लेके शाम के साड़े छे बज़े तक हॉस्पिटल में बेटे को गलूकोस वगएरा लगा और उसको कफी और टेस्ट वगएरा हुए उसकी तबियत बहु इसका बड़े ना मने लेकिन मेरा रब वो सब कुछ ठीक करने वाला है अब वो खुद बज़ के रहें कि उनके उपर क्या क्या हो सकता है और यही चीज इस गजल में भी कही गई है मैं अमूमन मेरे को जब कोई ऐसे अगर तंग करने की कोशिश करता है न तो मैं उनको खास जवाब वो आप कुछ नहीं देती हो बस किनारा कर लेती हो और वो ही मैंने अब दुबारा से किया है एक कुछ मैंने पहले हुआ था एक अभी हुआ मैंने वो किनारा कर लिया तो जी जब किनारा कर लेते हो और आप जवाब नहीं देते हो तो फिर आपका रब जो है ना ज जो जी यहां इस गजल के जो अलफाज है मैं आपके साथ शेयर करना चाड़ती हूँ इसी मौजू पे कि देखें यहां लिखा है और यह उस बंदे के लिए है यह मेरे एक्शली फेस्बुक पे पोस्ट थी मेरी और समने मेरे को नजर आगी तो मैंने का बहुत अच्छे मौके पे मिली है गजल तो क्यों ना इसको शेयर किया जाए तो इस गजल में उबेद सिदी की साहब जिनोंने यह गजल लिखी है वो फरमाते है खिद्मत पर मामूर नहीं है सुनते हो अगर किसी को मामूर का मीनिंग ना पता हो तो मैं बताती हूँ मामूर का मीनिंग है कि मुझे इस जॉब पे नहीं रखा गया मुझे एपॉइंट नहीं किया गया कि मैं वहां बैठ के आप लोगों की खिद्मत करूँ तो जी खिद्मत पर मामूर नहीं है सुनते हो इस दर्जा मजबूर नहीं है सुनते हो भई अभी अभी इतनी मजबूरी नहीं आई कि हमें लोगों की खिद्मत करके जीना पड़े खिद्मत पर मामूर नहीं है सुनते हो इस दर्जा मजबूर नहीं है सुनते हो हम को अपनी शर्टों पर ही जीना है हम लोगों की शर्टों पर नहीं जीते जिन्दगी हमारी है शर्टें भी हमारी होंगी हमारी शर्टें नहीं मन्जूर तो रवाना होई है यहां से हमको अपनी शर्तों पर ही जीना है ये शर्ते मन्जूर नहीं है सुनते हो जो कुछ हमने हारा था फिर जीत लिया भेजो बद्दू आएं कितनी भेजनी है मेरा रब आगे खड़ा है मुझे कवर करने के लिए जो कुछ हमने हारा था फिर जीत लिया अब बिलकुल रंजूर नहीं है सुनते हो ख्वाब हमारे मचल रहे है सीनों में आगे का बहुत कुछ सोच रखा है बहुत से ख्वाब हमारे सीनों में मचल रहे है कि आप क्या होगा ख्वाब हमारे मचल रहे है सीनों में आँखों में मस्तूर नहीं है सुनते हो कहिए मत सोचना आँखों में मस्ती चाही हुई है नहीं ये ख्वाब है हमारे ये मस्ती नहीं चाही हुई बात नहीं करते हैं हम कम जर्फों से बात नहीं करते हैं हम कम जर्फों से नशा है किस चीज का नशा है? अपने आपका नशा है कि हम हम हैं आप जो हमें बनाना चाते हम वो नहीं हैं बात नहीं करते हैं बस कम सर्फों से नशा है मखमूर नहीं है सुनते हो तो जी ये मेरी और से अगर उनको इन अलफाजों की मीनिंग नहीं पता थे तो मामूर का मतलब है आपको किसी जगा तैनाद कर दिया जाए आपको एपॉइंट कर दिया जाए तो जी आपकी खिदमत के लिए हमें तैनाद नहीं किया गया और रंजूर नहीं है मतलब दुखी नहीं है हमें किस चीज का गम नहीं है और मस्तूर का मतलब है परदा किये हुए या चुपा हुआ और कम जर्फों का मीनिंग है कोई बड़ा ओच्छा सा बंदा हो बड़ा कमीना सा हो वो नहीं है और मखमूर जो आखरी लाइन में आया उसका मतलब है मद्होश होना किसी में नशे में चूर होना तो जी हा नशा तो है अपना नशा है अपनी मेहनत का नशा है अपने रब का नशा है कि हमारा रब हमारे साथ है लेकिन मखमूर नहीं है न उन नशों में चूर नहीं है जिनमें आप लोग चूर रहते हो हम उन नशों में चूर नहीं है और बात नहीं करते हैं बस कम जर्फों से कमीने पन से हम लोग बात नहीं करते और अपने रब के एहसानों क्तले उसके नशे में हम मस्त हैं लेकिन उस नशे में हम मधोश नहीं है उस नशे में चूर नहीं है जिसमें आप लोग रहते हो तो जी मेरा ये जवाब जिसने समझना है वो समझ जाएगा बाकी है बेशक उमर बढ़ती जाए बेशक कुछ भी होता जाए लेकिन ना मुझे कोई यहाँ पे रोक सका है और ना कोई रोक सकेगा जो आएगा यहाँ रायता फैलाने उसको एक किनारे करूँगी और मैं आगे बढ़ती जाओंगी और बैठके देखते रहो आप समझने वाले समझ गए जो ना समझे वो अनाड़ी है एक दिन बर्डे नहीं हुआ तो क्या हुआ रोजाना बर्डे है खुशिया एक दिन की नहीं होती खुशिया रोजाना होती है उम्र भर की होती है तुम्हारी गंदी सोचने अगर मैसेज पे मैसेज भेज भेज के भेज भेज के अगर एक दिन मेरा या दो दिन मेरे बर्बाद किये तो तुम मुझे बर्बाद नहीं कर सकते आज तक किसी की हमत नहीं हुई मेरी कहानी तो सुनी ही है ना पड़ी भी है इतनी इतनी चीजे मुझे बर्बाद नहीं कर पाई तो तुम किस खेत की मूली हो मुझे कोई बरबाद नहीं कर सकता मुझे अगर करेगा तो मेरा रब करेगा जिस दिन मेरा रब मेरे से खुश नहीं होगा वो बरबाद करेगा लेकिन मैं अपने रब की नजरों में ऐसा कोई काम करती नहीं हूँ जिससे मेरा रब मुझसे खफा हो और तुम लोग क्या करते हो सिर्फ दुनिया वालों की चमचागिरी करो बेटा जितना मर्जी करो आखिर में जब ठोकर खाओगे ना उस वक्त याद करोगे जैसे बाकियों ने याद किया ना वैसे तुम भी करोगे और जरूर करना उस वक्त याद खास करके इस गजल को जड़ा कॉपी पेस्ट करके अपने पास रख लेना ओके और मेरी दुआ रहेगी कि तुम्हें अपने किये हुए पर जल्दी पच्चतावा हो कि तुमने क्या किया अल्ला तुम्हारा निगेबान हो अल्ला हाफिस